गुड मॉर्निंग students, जैसे कि मैंने आपको ये पिछली वीडियो में चैप्टर 8 Ev.S में कराया हुआ था रीड, तो आज हम क्या करेंगे इसके Question-Answer। तो हमारे Question-Answer ये तो हमने चैप्टर रीड कर लिया, अब आते हैं हमारे Question-Answer। पहले देखिए हम बुक एक्सरसाइज करते हैं। तो बुक एक्सरसाइज में क्या है यहाँ पर, fill in the blanks by choosing the suitable words from the boxes. आपको इसमें से बॉक्सेस में से यहाँ पर फिलअप्स बनने हैं। पहला है there can be no dash without water, कि हम किसके बिना नहीं रह सकते, वाटर के बिना हमारे क्या संभव नहीं है, लाइफ। तो इसमें क्या आ जाएगा, life. Dash is the main source of water, सबसे मेन सोर्स कौन है वाटर का, rain. In cities we get water, uh, through, जो सिटीज में वाटर लेते हैं वो किसके द्वारा लिया जाता है, पाइपलाइन के द्वारा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, pipeline. Sea and ocean have a large amount of, यानी जो समुद्र और सागर है उसमें कितने बहुत सारा पानी होता है, क्या होता है उसमें, वाटर। तो ये हमारे फिलअप्स आ गए। अब आते हैं हमारे MCQ question, which of the following is the main source of water. इनमें से कौन सा मेन सोर्स है, रेन, रिवर या ओशन। तो इसमें आ जाएगा rain. The water of ocean is dash so it can not be used, use directly. हमें कौन सा पानी डायरेक्ट यूज नहीं करना चाहिए, साल्टी, क्योंकि वो न-, समुद्र का पानी होता है जो वो नमकीन होता है, इसीलिए उसे डायरेक्टली यूज नहीं करना चाहिए। Which of the following is use to pull underground water. Underground water कौन से होते हैं, वेल्स, लेक या पाउंड, वेल्स में। अब हमारे आते हैं true false. Water is not important for us, क्या वाटर हमारे लिए जरूरी नहीं है, गलत। We drink water every day, हमें प्रतिदिन पानी पीना चाहिए, yes. All types of water are not safe to use, सभी प्रकार के पानी हमारे लिए यूज नहीं है, सही। We should turn off the tap what is the no, कि हमें पानी की टंकी बंद कर देनी चाहिए जब उसका यूज नहीं हो, इसमें आ जाएगा ठीक। तो ये हमारे हो गए एमसीक्यू क्वेश्चन। अब आते हैं हमारे Question-Answer। देखिए पहला क्वेश्चन है इसमें हमारा Question-Answer, what is the main source of water. पानी का मेन सोर्स कौन सा है, इसमें आ जाएगा rain is the main source of water. From where we take underground water, हम अंडरग्राउंड वाटर किससे लेते हैं, we take underground water through wells, tubewells and the hand pump. हम किसके द्वारा लेते हैं, कुओं के द्वारा, ट्यूबवेल्स के द्वारा एंड हैंड पंप के द्वारा लेते हैं। Which water is not clean water, कौन सा पानी हमारे लिए साफ पानी नहीं है, तो कौन सा पानी नहीं है, रिवर का, लेक्स का, pound, ponds and well are not clean water. जो हमारी नदियाँ हैं, झीलें हैं, तालाब और कुएँ का पानी हम साफ पानी नहीं होता है। What steps should take for clean water. यानी कि पानी को साफ करने के लिए हमें कौन से स्टेप उठाने चाहिए? Number one, don't wash cloth near the source of water. हमें पानी के स्रोत के पास कपड़े नहीं धोने चाहिए। Don't throw garbage in the river. और हमें नदियों में कूड़ा नहीं डालना चाहिए। तो ये हमारे क्या है मेन, ये हमारे स्टेप हैं। अगर हम इनको करेंगे तो हमारा पानी साफ रहेगा। तो आज के लिए इतना ही। आप अपने इसे फेयर कॉपी में नोट कीजिए और इन्हें रीड कीजिए। Thank you.